दोस्तों, पूरे भारत में केंद्रीय विद्यालय संगठन के अंतर्गत बाल वाटिका के कुल 450 सेंटर हैं और इसमें एडमिशन के साथ साथ कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो शिक्षकों की भर्ती होनी है, इसके रिगार्डिंग ऑफिशियल वेबसाइट ये जो आप देख रहे हैं केवीएस की, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 4 जुलाई को आप यहाँ पर आकर देख सकते हैं कि 4 जुलाई को एक नोटिस जारी की गई थी और इस नोटिस में क्या बताया गया था, opening of one section of Bal Vatika 3 for children of 5 plus year of age. तो दोस्तों, पूरे भारत में ये जो बाल वाटिका के केंद्र हैं उनकी संख्या 450 है और जो नोटिस यहाँ पर जारी की गई है, इस नोटिस के मुताबिक यहाँ पर आप देख सकते हैं पैरा 2 में engagement of teachers and care givers helpers. तो कुल मिला के देखा जाए तो कहा जा रहा है कि a total of 2 trained Bal Vatika teachers shall be engaged on contractual basis by each KV. तो हर बाल वाटिका में 2 शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। तो 450 गुणे 2 मतलब कुल मिला के 900 यहाँ पर शिक्षकों की भर्ती होगी और ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर होगी। तो आप लोगों में से कई सारे लोगों ने पूछा था कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों, जो क्वालिफिकेशन है वो भी चीज़ यहाँ पर क्लियर की गई है कि Bal Vatika teachers as prescribed by NCTE is given below. तो क्योंकि यहाँ पर जो बच्चे एडमिशन लेते हैं तो उनकी उम्र 5 साल से अधिक और 6 साल से कम होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शिक्षक होंगे वो senior secondary class 12 or its equivalent from a recognised board at least 50% mark, यानी कि इंटरमीडिएट में जो लोग शिक्षक बनना चाहते हैं उनके बारे में है कि इंटरमीडिएट में उनके मार्क कम से कम 50% या इससे अधिक हो। एंड मतलब दूसरा क्या है, diploma in nursery teacher education, मतलब इंटरमीडिएट 50% के साथ साथ उन्होंने डिप्लोमा किया हुआ हो किसमें, नर्सरी टीचर एजुकेशन में या प्री स्कूल एजुकेशन में या अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन प्रोग्राम में, जिसको DCCED के नाम से जानते हैं। और ये कहा जा रहा है कि इसका जो ड्यूरेशन है not less than 2 year, मतलब कम से कम 2 साल का ये डिप्लोमा उन्होंने किया हुआ हो। बीएड वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बीएड नर्सरी होना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। और रही बात केयर गिवर्स की, तो ये चीज़ जो बताई जा रही है तो यहाँ पर आउटसोर्सिंग से कहा जा रहा है कि जो केयर गिवर्स होंगे उनकी जो नियुक्ति होगी वो आउटसोर्सिंग के माध्यम से की जाएगी। मतलब यहाँ पर सिर्फ शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, वो भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर। Salary कितनी मिलेगी तो मैं आपको बता दूं कि Salary कुल मिला के लगभग 21,000 से 22,000 के बीच में रहती है, ठीक है। और अब देखो जो स्कूल हैं ऑल ओवर इंडिया में उनकी लिस्ट यहाँ पर दी गई है।
अगर आप इन शहरों में कहीं पर भी रहते हैं तो आप पता कर लीजिए कि बाल वाटिका कहाँ पर है आपके निकट, और वहाँ पर जो वैकेंसी आई हुई है उसमें किस प्रकार से आवेदन लिए जा रहे हैं। कहीं-कहीं पर ऑनलाइन आवेदन है वेबसाइट के माध्यम से, कहीं-कहीं पर गूगल का फॉर्म भरवा रहे हैं और कहीं पर सीधे-सीधे जो है आपको एक फॉर्म देंगे, उसको भर कर आपको देना होगा। इसके बाद कोई परीक्षा नहीं होती है, आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद आपको चयनित कर लिया जाएगा। तो आगरा में कुल मिला के यहाँ पर 21 केंद्र हैं, ठीक है। अहमदाबाद में 19 हैं, बेंगलोर में 20 हैं, भोपाल में 18 स्कूल हैं, भुवनेश्वर में 19 हैं, चंडीगढ़ में 19 है, चेन्नई में 20 हैं। जहाँ पर भी आपको सुविधाजनक लगता हो वहाँ पर आप देख लीजिएगा। दिल्ली में 7 हैं, इसमें एक चावला बीएसएफ में है, दूसरा दिल्ली कैंट नंबर 1, तीसरा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, चौथा जेएनयू कैंपस, पश्चिम बिहार, रोहिणी सेक्टर 25, शालीमार बाग में। एर्नाकुलम में 20 हैं और गुरुग्राम में भी 20 हैं। इसमें आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर है, जैसे कि भाकली है, इसके अलावा बेहोली है और भी बहुत सारे हैं, ये आप देख लीजिएगा। गुवाहाटी में है, हैदराबाद, जबलपुर, जयपुर, जम्मू, कोलकाता में 24 हैं, लखनऊ में 17 हैं। कहाँ कहाँ पर हैं? ए एफ एस बरेली में, ए एफ एस क्या लिखा हुआ है, मेमरुआ लखनऊ, और आरमापुर 1, आरमापुर नंबर 2, इसके अलावा Balrampur, BKT Lucknow, Budaun, Chakeri number 1 Kanpur, Chakeri 2 Kanpur, Ayodhya cantt, Hardoi, IIT Kanpur, GLA Bareilly, JRC Bareilly, Pilibhit. तो यहाँ पर आपको जाके पता करना पड़ेगा या फिर, अ, इनके जो वेबसाइट है उसको सर्च करना पड़ेगा कि इनके यहाँ वैकेंसी जो आई हुई है तो उसको कैसे भरा जा रहा है, मतलब क्या प्रोसेस है। क्योंकि हर चीज़ तो ये बिल्कुल जो है ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आपको मिलेगी नहीं, कुछ मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। हाँ, मेथड मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। पटना में भी कुल 21 बाल वाटिका केंद्र होंगे, रायपुर में 18 हैं, रांची में सत-, रांची में 17 है, सिलचर 8, तिनसुकिया में 14 है, वाराणसी में 9 है। कहाँ कहाँ पर है? ए एफ एस मनरौली प्रयागराज में है, मनौरी, मनौरी प्रयागराज, और इसके अलावा कुशीनगर में है, डी एल डब्ल्यू वाराणसी में है, फूलपुर में है, बलिया, गोंडा, इसके अलावा शक्तिनगर, बेचू वाराणसी और सलेमपुर, चेरो सलेमपुर। तो दोस्तों ये जो केंद्र हैं यहाँ पर आपको जाके पता करना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर हम बात करें यहाँ पर जम्मू कश्मीर के बारे में, तो जम्मू कश्मीर में एक जगह है बन तालाब, ठीक है। तो बन तालाब में यहाँ पर क्रम संख्या 5 पर दिया गया है advertisement regarding part time teacher for Bal Vatika.
तो एक पीडीएफ इन्होंने जारी की है बन तालाब जम्मू से, इससे आपको आइडिया लग जाएगा बाकी चीज़ों के बारे में। जैसा कि इन्होंने कहा है कि ऑनलाइन आवेदन आप इसी वेबसाइट पर आकर कीजिएगा। ये जो इनकी वेबसाइट है यहीं पर ये कह रहे हैं कि ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया होगी यहीं से होगी, ठीक है। दूसरी बात है कि सात जुलाई से लेकर चौदह जुलाई के बीच में आपको आवेदन करना है। जो Eligibility है, क्वालिफिकेशन, वो मैंने आपको बता दिया था। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी। या फिर ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। चार तारीख वाले में, चार जुलाई को ये प्रकाशित हुई थी, तो उसको चेक कर लेना। ये सीरियल नंबर बारह पर आज मिलेगी आपको, और कल करोगे तो हो सकता है सीरियल बदल जाए, ठीक है, तो और नीचे चला जाएगा। तो कुल मिला के पंद्रह जुलाई को आपका यहाँ पर इंटरव्यू होगा सुबह आठ बजे से, ठीक। और कुछ ज़रूरी बातें यहाँ पर बताई गई हैं कि require to apply online in prescribed proforma on link provided at home page of Vidyalaya website. तो ये सब आप पढ़ लीजिएगा और दोनों पीडीएफ में शेयर कर देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो कई लोगों ने पूछा था कि जो कॉन्ट्रेक्चुअल शिक्षक भर्ती हो रही है केवीएस के बाल वाटिका में, उसमें अप्लाई कैसे करें। तो मुझे लगा कि अब लिख के तो बताना मुश्किल होगा, एक वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता देता हूँ। तो इस प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हैं और Salary आपको वही इक्कीस हज़ार पाँच सौ समथिंग मिलती है महीने में। Thank you so much.